भारत में जब भी लोकसभा चुनाव होते हैं तो सबसे ज़्यादा लोगों की निगाहें उत्तर प्रदेश पर टिकी रहती हैं। इसका कारण यह है कि देश में सबसे अधिक लोकसभा सीटें इसी राज्य में है। उत्तर प्रदेश में 80 लोकसभा सीटें हैं और इस राज्य में जो बेहतर प्रदर्शन करता है उसके लिए सरकार बनाने का रास्ता आसान हो जाता है। अमेरिका में भी एक ऐसा ही राज्य है जिसकी सीटों की संख्या के आधार पर हम उत्तर प्रदेश से तुलना कर सकते हैं। वो राज्य है कैलिफोर्निया। यहाँ सबसे ज़्यादा चौवन इलेक्ट्रॉल कॉलेज हैं। यहाँ ट्रंप की पार्टी बाजी मारती है या कमला हैरिस की, इसको लेकर तस्वीर कुछ वक्त के बाद साफ हो जाएगी। लेकिन जो भी अमेरिका के उत्तर प्रदेश में जीतेगी उसकी पार्टी के उम्मीदवार का राष्ट्रपति बनने के आसार बढ़ जाते हैं। अमेरिका में सात ऐसे स्विंग स्टेट हैं जो इस चुनाव की दिशा को तय करते हैं। स्विंग स्टेट वो राज्य होते हैं जहां के वोटर्स को लेकर ये साफ नहीं होता कि वो किसके साथ हैं। अमेरिका के सात राज्यों Pennsylvania, Michigan, Wisconsin, Georgia, Nevada, Arizona और नॉर्थ कैरोलिना को स्विंग स्टेट कहा जाता है। फिलहाल स्विंग स्टेट की बात करें तो जॉर्जिया से ट्रंप आगे चल रहे हैं, पेंसिल्वेनिया से कमला हैरिस, नॉर्थ कैरोलिना से ट्रंप। और अपने दर्शकों को बता दें कि ट्रंप के जीत की सबसे ज्यादा स्थिति दिखाई दे रही है। रिपोर्ट्स के मुताबिक फिलहाल रिपब्लिकन उम्मीदवार डोनाल्ड ट्रंप आगे चल रहे हैं। ट्रंप को 205 और डेमोक्रेटिक उम्मीदवार कमला हैरिस को 117 इलेक्ट्रॉल कॉलेज वोट मिले हैं। बता दें इलेक्ट्रॉल कॉलेज में 538 इलेक्टर्स शामिल होते हैं। हालांकि अपने दर्शकों को बता दें कि जिस तरीके से ये माना जा रहा है कि अमेरिका में भी एक उत्तर प्रदेश है और किस तरीके से उस उत्तर प्रदेश में जीतने वाला अमेरिका का राष्ट्रपति बनता है, ये एक बहुत बड़ी जानकारी हमने अपने दर्शकों को बताई। हालांकि अपने दर्शकों को बता दें कि ट्रंप को भारत का बड़ा समर्थन मिल रहा है, तो वहीं अपने दर्शकों को बता दें कि एलन मस्क भी ट्रंप को सपोर्ट करते नजर आ रहे हैं और ट्रंप की जीत ही अमेरिका में निश्चित है।